जन जन मा देवत्व जगाओ आ धर्ती ने स्वर्ग बनाओ परम पूजिय पंडित स्री राम शर्मा अचारी जी योग निर्मार योजनानो देश जायर करेओ के मारा प्रतेक मनुष्य ने देवता अने धर्ती ने स्वर्ग बनावी आज नी विशम परिस्थितियों मां आ संकल पूरो करवा माटे आओ गिनानी अखंड जोती अवर्त धाराओ थी वैती करिये नमस्कार मित्रों रुशी चिंतन चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज का चेप्टर के अहिंशा स्वामिश विवेकाना अहिंशा के एक रहस्यमाई सब्द है जीश से कम ही लोग समत्ते है अधिकतर लोग यही जानते है कि सरीर से किसी की पिटाइप मत करो किसी को गायल मत करो किसी को जान मत लो यह अहिंशा है अहिंशा का वह अर्थ तो प्रसिद है ही यह परन्तु यह अधूरा अर्थ है यह तो सारीरिक अहिंशा हुई इसके अतिरेक यदि किसी निद्वश वेक्ति पर आप खठोर बासा बोलते है उसकी खिली उडाते है उस पर वियंग करते है उसको वियर्थ में अपमानित करते है उसे छोटा सिद करने की कोशिश करते है तो यह भी इंशा है यह मारी के दोरा की गई हिंशा है इसी प्रकार से दुसरों के प्रति मन में बुरी बावनाव रखना यह भी हिंशा है यह मांसिक स्थर की हिंशा है जैसे कि कोई व्यक्ति मन में ऐसा सोचे कि है बगवान मेरे पड़े उसी की टांत तोट जाए इसका मकान गीर जाए इसके गोदान में आग लग जाए उसका बेटा दुर्गतना में मर जाए यह व्यक्ति न्याया लए में मुकदमा हार जाए इतियाद इस प्रकार का अनिस्ट चिंतन मानस्रिक हिंशा कर लाती है तो यह तिन प्रकार की हिंशा हुए सारिनिक वाचनिक और मानस्रिक इस तिन नो प्रकार की हिंशा को न करना किसी पर शरीर से अन्याय न करना वानिस से भी निर्दोस को डनन न डातना मन में भी किसी का बूरा ना सुचना यह पूर्ण अइशा का लाती है जो अइशा का पालन करता है वो सदा प्रसंद रहता है उससे इश्वर का आशिरवार मिलता है हाँ यदि कोई आपके उपर आक्रम करें तो आप अपने रक्षा आउश्यक करें यदि आप अपने रक्षा नहीं करते और व्यर्थ में दूसरों से पिठते रहते हैं तो यह भी अइशा नहीं है श्वामी विवेकानन्द जाई गुर्देव जाई गुर्देव जाई गुर्देव